So hello everyone, ये आज के दिन का पहला ही वीडियो है। जैसा आपको पता है आज सैटरडे है, मार्केट नहीं है, मार्केट बंद है। सो, जब मार्केट क्लोज्ड होता है तो मैंने आपको हमेशा बताया है न्यूज़ जो है काफ़ी कम आते हैं, कुछ इस तरह के जो न्यूज़ होते हैं ये काफ़ी कम आते हैं, तो इस केस में हमें थोड़ा टाइम मिल जाता है। तो इसीलिए हम नॉलेज बेसिस पे कुछ इंपॉर्टेंट वीडियोस जो नॉलेजेबल मतलब नॉलेज पर्पस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ऑब्वियसली न्यूज़ सुन करके ऑब्वियसली बात है मतलब कुछ नहीं होने वाला। जिनको पता है न्यूज़ को कैसे यूज़ करना है उनको पता है कि हाँ भाई न्यूज़ सुन करके बहुत कुछ होने वाला है, लेकिन जिनको नहीं पता न्यूज़ को कैसे यूज़ करना है, कोई न्यूज़ आया फिर कंपनी को कैसे एनालाइज करे, ये सब नहीं पता, तो ऑब्वियसली उन वीडियोज़ मतलब इस, इस तरह के वीडियोज़ उनके लिए बहुत ज़रूरी है। आगे बढ़ते हैं एंड इस वीडियो में भी हम उसी तरह की बातें करने वाले हैं, न्यूज़ एंड इन सब की बातें नहीं करेंगे, बात करेंगे कुछ नॉलेज की। तो क्या करने वाले हैं, तो आज हम बात करने वाले हैं Sirca Paints इंडिया लिमिटेड के बारे में, बिजनेस के बारे में बात करेंगे, फंडामेंटल्स देखेंगे, टेक्निकल्स देखेंगे एंड इसी तरह से हमारा वीडियो एंड होगा। सो वीडियो जो है थोड़ा लंबा हो सकता है, आई थिंक आधे घंटे से कम का ही होना चाहिए, बट फिर भी आधे घंटे तक का हो सकता है, तो इसीलिए आप आराम से बैठ करके देखो, कोई टेंशन नहीं है। एंड uh, आधे घंटे आराम से बैठना और समझना चीज़ों को, ठीक है। साथ में गाइस मैं आपको आधे घंटे बैठने से पहले ही बता दूं, ये वीडियो थोड़ा डिटेल में होने वाला है। क्यों? क्योंकि आप मार्केट कैप पहले देख लो, इसलिए मैं पहले मार्केट कैप ही दिखा देता हूँ इन कंपनीज का। एक हज़ार छह सौ करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है, मतलब पंद्रह सौ करोड़ का मार्केट कैप, स्मॉल कैप, बहुत छोटी कंपनी है, तो इसीलिए रिस्क भी बहुत ज़्यादा है। तो ऑब्वियसली आप बहुत ध्यान से देखना एंड समझने की कोशिश करना बिजनेस को। बा, बाकी मैं अपने एंड से पूरा ही कोशिश करूंगा। तो स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले बात करते हैं Sirca Paints इंडिया लिमिटेड के बिजनेस के बारे में। नाम से ही आपको पता चल रहा होगा इसका बिजनेस जो है पेंट से रिलेटेड कुछ होगा, बट फिर भी यहाँ पे Sirca Paints India Limited is engaged in the business of manufacturing, selling and export of wood coatings and other decorative paints under brand Sirca. तो यहाँ पे जो है Sirca Paints क्या क्या बेचती है, तो यहाँ पे जो है वुड कोटिंग्स, मेजर जो इसका आ, काम है वो है वुड कोटिंग्स का, मतलब आ, लकड़ी के ऊपर जो हम कोटिंग्स करते हैं, जो पॉलिश करते हैं, उन सब चीज़ों का आप समझ सकते हो, ठीक है, डिफरेंट कलर्स के, डिफरेंट टाइप्स के, ठीक है, उन सब चीज़ों का। तो यहाँ पे और आगे बढ़ते हैं एंड यहाँ पे प्रोडक्ट्स आप कुछ देख सकते हो, जैसे कि यहाँ पे किस किस तरह का प्रोडक्ट है। तो वाल कोटिंग है, मतलब दीवार पे पेंट करना, वुड पे पेंट करना, लकड़ी पे पेंट करना, मेटल्स पे पेंट करना एंड ग्लास पे पेंट करना। तो इन इन सब तरह के पेंट्स जो है ये कंपनी बनाती है। अगर हम बात करें इसके प्रोडक्ट की, तो किस किस ब्रांड के अंदर, मतलब ये Sirca Paints इंडिया के अंदर तीन चार ब्रांड्स आते हैं, एक्चुअली चार ब्रांड्स आते हैं, और सब ब्रांड के अंदर अंडर अलग अलग तरह का प्रोडक्ट आता है। जैसे कि Sirca Paints सॉरी सिरका के अंदर लग्जरी इटालियन वुड कोटिंग्स आते हैं, तो लग्जरी इटालियन वुड कोटिंग्स जो होते हैं या फिर हाई एंड वॉल पेंट्स जो होते हैं जो कि प्रीमियम कैटेगरी में आते हैं, वो जो है Sirca Paints सॉरी सिरका के अंदर आते हैं, ठीक है। बाकी यहाँ पे यूनिको एक आ, नाम है, ठीक है, यूनिको एक ब्रांड है, इसके अंडर क्या आता है, तो यूनिको के under mass market wood coating आता है, मतलब ऐसा वुड कोटिंग जो मास मार्केट के लिए हो, मतलब जो सस्ता हो, जो बहुत सारे लोग अफोर्ड कर सके एंड यूज करते हो, तो मास मार्केट प्रोडक्ट जो है वो यूनिको है।
ब्रांड जो है वो यूनिको है। बाकी सैन मार्को एक नाम है जिसमें high end decorative and solid coloured finishes and texture coatings ये सब होता है, ठीक है। ये भी एक हाई एंड डेकोरेटिव, डेकोरेटिव वाला ही पेंट टाइप है। एंड एक दुरांते विवान है, ये क्या है, एडिसिव प्रोडक्ट पोर्टफोलियो है। तो इन चार तरह का ब्रांड है जिनमें अलग-अलग तरह की चीज़ें, अलग-अलग तरह के प्रोडक्ट्स बिकते हैं। एंड बाकी आप देख सकते हो अगर कंपनी के रैंकिंग के बारे में कुछ बात की जाए तो कंपनी जो है top three in premium category wood coatings, मतलब प्रीमियम कैटेगरी वुड कोटिंग्स में टॉप थ्री में आती है। और इ-, इंडिया में, इंडिया की बात हो रही है, एंड मार्केट लीडर है किसमें, प्रीमियम वुड कोटिंग्स में नॉर्थ इंडिया में। तो यहाँ पे प्रीमियम वुड कोटिंग्स के अंदर, ठीक है, ये मार्केट लीडर है नॉर्थ इंडिया में। तो यस, ये छोटी मोटी कंपनी है, लेकिन यहाँ पे एक साथ में मार्केट लीडर भी है, तो आप ये भी चीज़ देख सकते हो कि मार्केट लीडर भी है ये कंपनी। तो, अ, बाकी अगर हम रेवेन्यू मिक्स की बात करें तो रिटेल सेगमेंट से सेवेंटी परसेंट आता है, ओईएम से थर्टी परसेंट आता है। अब सवाल ये आता है भैया ओईएम क्या होता है? ओईएम होता है कि मान लो इंटरमीडिएट, ठीक है, मैं फुल फॉर्म में नहीं जा रहा, फुल फॉर्म सुन करके भी यार वैसा कुछ, चलो यार आपके लिए मैं दिखा देता हूँ फुल फॉर्म क्या है, बट फुल फॉर्म देख करके समझ में कुछ नहीं आता है। OEM full form, okay, so OEM full form देख सकते हो, ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर, ये क्या होता है देख सकते हो। अगर मैं नीचे जाऊं तो, अ, डिस्क्राइब ए वेब और रिलेशन, ओके सो ये नहीं है, एक सेकंड, अ, ओके सो यहाँ पे क्या चीज़ है मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे, अ, पता नहीं OEM in full form in stock market लिखते हैं, ठीक है, okay so yes in stock market. तो ये देख सकते हो ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर क्या है, traditionally defined as the company whose goods are used as a component in the products of another company, uh, which then sells the finished term to users. तो यहाँ पे ओईएम का मतलब मैंने आपको बताया, अब इसका मतलब क्या होता है मैं आपको समझाता हूँ। तो देखो ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर, ये तो उतना समझ में नहीं आएगा, मैं आपको बताता हूँ। ये जो है एक इंटरमीडिएट टाइप का प्रोडक्ट बनाती है जो कि फर्दर और भी प्रोसेस होता है। मान लो, अ, एक ये ओईएम है, ठीक है, एक इंटरमीडिएट प्रोडक्ट है, अभी फिनिश्ड गुड नहीं है, इसको फर्दर और भी प्रोसेस किया जाएगा, दूसरी कंपनीज इसको बाई करेगी और बाई करने के बाद अपने तरह से प्रोसेस करेगी एंड उसके बाद मार्केट में अपने नाम से उतारेगी। तो यहाँ पे वही चीज़ है, फिनिश्ड गुड बनाने के लिए इसको जो है और प्रोसेस करना होता है, जो कि कंपनीज इसी को बाई करके और प्रोसेस करती है एंड फिनिश्ड प्रोडक्ट बनाती है, तो उसी को कहते हैं ओईएम। बाकी यार, अ, अगर ऑनेस्टली कहूँ मुझे पता था, बट मैं आपको जस्ट, अ, मुझे ये नहीं पता था इसका जो है, मतलब फुल फॉर्म है, मतलब याद नहीं था मुझे एक्चुअली, बट इसका मतलब यार आप समझ के रखो, फुल फॉर्म से कुछ नहीं होता, ठीक है। आप अगर कोई आपसे इसका डेफिनेशन पूछेगा, भाई बताओ प्राइस टू बुक का डेफिनेशन क्या होता है, ठीक है, अगर आपको ईपीएस कैलकुलेट करना है तो कैसे कैलकुलेट करोगे, ठीक है, पता रहना अच्छी बात है, बट एक्चुअल में ईपीएस कैसे काम करता है, पीई कैसे काम करता है, प्राइस टू बुक कैसे काम करता है, आरओई कैसे काम करता है, आरओसी कैसे काम करता है, ये जानना जरूरी है, ना कि आरओसी का मतलब रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड, ये जानना जरूरी नहीं है। मतलब क्या ही कर लोगे आप जान करके, ऑब्वियस सा बात है यार। तो इसीलिए डेफिनेशन पे आप याद करना चाहो याद कर सकते हो यार, कोई दिक्कत नहीं है, बट क्या होता है इसका रियल मीनिंग उसको याद रखो। OEM मतलब कोई इंटरमीडिएट गुड जिसको आगे कोई परचेस करेगा एंड आगे फिनिश्ड प्रोडक्ट बनाएगा। तो OEM अगर ये बनाता है तो कोई कंपनी से बाई करती होगी, तो कौन सी कंपनीज है जो इसका OEM बाई करती है? तो क्लाइंट्स में देख सकते हो 587 तरह के OEMs है, मतलब सॉरी कंपनी वर्क्स विद 587 OEM, मतलब OEM क्लाइंट्स, 587 OEM क्लाइंट्स के साथ ये काम करती है जो इसका OEM प्रोडक्ट खरीदती है। लेकिन उसमें से कुछ नोटेबल है, मतलब जो इंपॉर्टेंट्स हैं, जैसे जिनका नाम आपको पता होगा, जैसे गोदरेज है, जिंदल स्टेनलेस है, ठीक है, इंडोलाइन है, स्पेस वुड है, देन पिरामिड है, मास फर्नीचर है, एल्सॉर्ग है, सौंदर्य डेकोरेटर्स है। तो ये सब इसके कुछ मेजर क्लाइंट्स हैं। बाकी मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटीज़ की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हो पीयू प्रोडक्ट्स जो है वो 8000 टन है, पीयू थिनर जो है वो यहाँ पे चार हज़ार टन है, एंड वॉल पेंट जो है वो यहाँ पे 48 लाख लीटर है। बाकी आगे बात करते हैं मैन्युफैक्चरिंग यूनिट के बारे में, तो यहाँ पे जो है the company has undertaken a project to set up a manufacturing line for resins. तो अब रेजिन क्या है, ठीक है, रेजिन है, रेजिन है एक key starting material for wood coatings. तो रेजिन जो है एक की स्टार्टिंग मटेरियल है, मतलब एक की इंग्रेडिएंट है आप कह सकते हो वुड कोटिंग्स बनाने के लिए। और ये चीज़ जो है खुद मतलब बनेगी कंपनी में ही अब से, और ये जो है एक न्यू मैन्युफैक्चरिंग लाइन हो रहा है, मतलब क्या कि प्लांट नहीं हो रहा है, एक मैन्युफैक्चरिंग प्लांट पूरा फैक्ट्री नहीं बैठेगा, एग्जिस्टिंग फैक्ट्री पे, एग्जिस्टिंग मैन्युफैक्चरिंग प्लांट पे ही एक अलग लाइन बनेगा, मतलब उसी में अलग से प्रोड्यूस होगा, ठीक है। मतलब आप कह सकते हो एक रूम एक्स्ट्रा बना दिया जाएगा जिसमें ये प्रोड्यूस होगा उसी फैक्ट्री में। और वो फैक्ट्री कौन सा है, एग्जिस्टिंग फैसिलिटी कौन सा है, सोनीपत में है। तो सोनीपत के उसी मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी में, उसी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में एक अलग से बनाया जाएगा। तो बाकी यहाँ पे देख सकते हो प्रोजेक्ट जो है वो हाफ ईयरली, मतलब पहले हाफ में एफ वाई ट्वेंटी थ्री का कवर होना चाहिए, मतलब बन जाना चाहिए, लेकिन मेरे हिसाब से बन, बन गया होगा अभी तक तो। बाकी नेटवर्क के बारे में बात करते हैं तो 19 सिरका स्टूडियोज है, 1580 डीलर्स है एंड 13 ब्रांचेस एंड डिपॉट्स है। तो यहाँ पे नेटवर्क भी ठीक ठाक है। बाकी अगर मैं प्रोडक्ट लॉन्च के बारे में बात करूँ तो ये खुद से रीड कर लेना। मार्केटिंग, ये मार्केटिंग कैसे करती है, तो ऑब्वियसली एडवर्टाइजिंग से मार्केटिंग करती है, देन सेल्स प्रमोशन करती है, ठीक है। और इन सब में थोड़ा इसका एक्सपेंडिचर इन्होंने बढ़ाया हुआ है अभी कुछ दिनों में, ताकि मार्केटिंग कर सके, एडवर्टीजमेंट कर सके, सेल्स प्रमोशन कर सके। साथ में गाइज ये प्रमोशन के लिए एक और चीज़ कर रही है, वो है डीलर नेटवर्क पे अपना बोर्ड लगाना। तो शॉप बोर्ड क्या होता है मैं आपको दिखाऊं तो दिखाऊंगा थोड़ी देर में, बाकी आप समझ लो। तो जो मैं आपको बता देता हूँ एक ओवरव्यू टाइप का, इस तरह का बोर्ड है, यहाँ लिखा हुआ है Sirca Paints और यहाँ पे कुछ लोगो बना हुआ है इनका, यहाँ कुछ और टैगलाइन लिखा हुआ है एंड यहाँ कोने में जो है दुकानदार का नाम लिखा हुआ होता है या दुकान का नाम लिखा हुआ होता है। तो और ये जो है पूरा इन्हीं के इंटरफेस में होता है जिससे इनका प्रमोशन हो सके, तो इन्हीं को कहते हैं शॉप बोर्ड्स। तो ये जो होते हैं ये अभी जो है फिफ्टीन हंड्रेड, इलेवन हंड्रेड फिफ्टी शॉप्स में लग चुके हैं। बाकी यहाँ पे टोटल जो है वो अराउंड कितने हैं, 1580 थे ना, आई थिंक, यस 1580 थे। तो यहाँ पे 1580 में से 1150 में लग चुके हैं, मतलब अभी अराउंड 400 शॉप्स में बाकी हैं।
तो अभी जो है शॉप्स का नंबर भी बढ़ चुका होगा एंड ये नंबर्स भी बढ़ चुके होंगे। बाकी ये ये काम कर रहे हैं, मतलब Sirca Paints वाली जो कंपनी है वो ये काम कर रही है, शॉप बोर्ड्स लगा रही है। मेरे तरफ से अच्छी बात है यार, ठीक है, अगर प्रमोशन हो रहा है इन सब चीज़ों से तो अच्छी बात है। इनसे क्या होगा, डीलर्स भी थोड़े खुश होते हैं यार कि उनका भी थोड़ा ब्रांडेड ऐसा बड़ा सा ये लगता है। मैं आपको दिखाऊंगा अभी उसका इमेजेस भी, आप टेंशन मत लो। बाकी यहाँ पे टीवी कमर्शियल्स, उसके बाद यहाँ पे रीजनल लैंग्वेजेस में हिंदी में TV commercials, then advertisement in movie theatres, ये सब भी करते हैं। एंड फोकस इसका क्या है, फोकस अभी जो है एक्सपोर्ट करना है, कहाँ कहाँ पे, नेपाल, बांग्लादेश और श्रीलंका जैसी नेबरिंग कंट्रीज में एक्सपोर्ट को बढ़ाना है, ठीक है। और ये जो है इसका पूरा ओवरव्यू हो गया बिजनेस का। मैं आपको इसके वेबसाइट पे एक बार ले जाना चाहूँगा, ये देख सकते हो, your Italian autograph begins with Sirca, मतलब यहाँ पे इटालियन टाइप का फिनिश होता है, इटालियन टाइप के पेंट्स होते हैं, ठीक है, वुड कोटिंग्स खासकर। तो देख सकते हो ये जो है इसका टैगलाइन ही कुछ ऐसा है, इटालियन और ये सब कुछ। बाकी अगर आप और नीचे जाओगे तो देखो इटालियन वुड कोटिंग्स और वॉल पेंट्स। अगर मैं एक्सप्लोर नाउ पे क्लिक करता हूँ तो ये देखो यहाँ पे कुछ ऐसा, ओके सो यहाँ पे पेज नॉट फाउंड है, कुछ एरर हो चुका है। वॉल पेंट्स पे जाते हैं तो ये खुलेगा क्या? ओके सो ये तो खुल रहा है। ओके सो ये खुल चुका है। अब ये देख सकते हो आ, क्या क्या ये करती है। तो यहाँ पे इंटीरियर है, ठीक है, एक्सटीरियर है, वॉल प्राइमर है, फिनिशेस है एंड वॉल पुट्टी है। तो अगर मैं इसका तो भी कुछ इमेज नहीं आ रहा है, बाकी कोई प्रीव्यू आता तो अच्छी बात होती। यहाँ पे कुछ आप देख सकते हो, ये देखो टेक्सचर्स, ठीक है। देन आप ये देखो ये एक्सटीरियर का इस तरह के कुछ पेंट्स है, लग तो सेम ही रहा है, दोनों सेम ही है क्या पता नहीं, तो जो भी है। एंड ये जो है इस तरह के कुछ फिनिशेस हैं, तो ये सब चीज़ें हैं। बाकी अगर मैं यहाँ पे क्लिक भी करता हूँ इंटीरियर पे, मान लो मैंने एक्सप्लोर पे क्लिक किया, ओके सो ये लोड हो रहा है, आप देख सकते हो धीरे धीरे ये लोड हो रहा है। बाकी मैं इंटीरियर पे क्लिक कर रहा हूँ तो अभी ये लोड हो रहा है, पता नहीं क्यों वेबसाइट स्लो होगा या जो भी है, या फिर मेरा नेटवर्क भी कुछ प्रॉब्लम कर सकता है। बाकी ये देख सकते हो वुड कोटिंग्स के बारे में कुछ लिखा हुआ है कि इस तरह के जो है आप देख सकते हो, जैसे एंटीक वॉलनट, ठीक है, फिर रास्पबेरी, रास्पबेरी, फिर यहाँ पे blue, lemon yellow, fair walnut, तो इस तरह के अलग अलग तरह के कलर्स हैं, मतलब इस तरह के शेड्स आपको मिल सकते हैं वुड कोटिंग्स में। तो ये चीज़ यहाँ पे बताया जा रहा है। बाकी आप कुछ और भी इमेजेस देख सकते हो। बाकी यहाँ पे जो है ओके सो मैंने इंटीरियर पे क्लिक किया था और ये जो है धीरे धीरे ओपन हो रहा है, देख सकते हो premium interior, okay, emulsions range, okay, और कुछ है क्या? तो यस ये प्रोडक्ट्स है कुछ, जैसे यहाँ पे देखो ग्लॉसी लग्जरी इमल्शन, तो यहाँ पे पीछे जो है ऐसा कुछ है। फिर ये जो है डबल फेस इमल्शन, ये देखो यहाँ पे। फिर ये मैट, मैट वाला कुछ पेंट है। और भी यहाँ पे देखो, यहाँ पे अभी तक लोड नहीं हुआ है, धीरे धीरे लोड हो रहा है। तो इस तरह के कुछ इसके प्रोडक्ट्स हैं, मैंने आपको दिखा दिए। ये कौन से रिटेल वाले, ओईएम वाले प्रोडक्ट्स मेजरली यहाँ पे नहीं दिखाए हुए होते हैं, रिटेल वाले ही दिखाते हैं, क्योंकि मतलब ये वेबसाइट पे ओईएम दिखाना सेंस नहीं बनता है। फिर भी मतलब हाँ बहुत लोग दिखाते हैं जिनका सिर्फ ओईएम का ही बिजनेस होता है। बाकी अगर आप यहाँ आके इसमें आओगे इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन में, जो आपको कहाँ मिलेगा मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे अगर आप आओगे नीचे डॉक्यूमेंट्स में स्क्रीनर पे, तो पीपीटी में आपको ये मिल जाएगा, ठीक है, यही वाली चीज़। अगर मैं नीचे आता हूँ, ये देखो यहाँ पे जो है कुछ और भी इमेजेस लगाए हुए हैं, ठीक है, जैसे ये वॉल का हो गया, और उसके बाद ये देखो ये पेंट का जो रेंज है, ठीक है, यहाँ पे वुड कोटिंग्स है, मेटल कोटिंग्स है, ग्लास कोटिंग्स है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो मैंने ये चीज़ आपको दिखाया था, है ना, इस तरह के पेंट्स मैंने आपको दिखाए। तो ये क्या है, वॉल पेंट का रेंज है। तो इसमें कौन कौन सी चीज़ें हैं देखो, जैसे ये पेंट्स है, ठीक है, ये पुट्टी है मेरे हिसाब से, एंड ये जो ये शायद प्राइमर होगा या कुछ होगा, ये टेक्सचर कुछ है जो भी है। बाकी यहाँ पे वुड कोटिंग्स में ये प्रोडक्ट आप देख सकते हो, वॉल एंड अदर्स में यहाँ पर भी कुछ और प्रोडक्ट्स बनाए हुए हैं, ये देख सकते हो, बहुत कुछ है। तो ये चीज़ें हैं। बाकी यहाँ पे देख सकते हो कहाँ कहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है, वो सब यहाँ पे बताया हुआ है। जैसे देखो राय एंड सोनीपत में कितने मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है, दो मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है, एक राय में है, एक सोनीपत में है, ठीक है। बाकी यहाँ पे क्या है, ब्रांचेस आप यहाँ पे देख सकते हो। सिरका स्टूडियोज, ये जो ब्लू वाले है ये सिरका स्टूडियोज है, रेड वाले ब्रांचेस है। एंड एक्सपोर्ट मार्केट जैसे मैंने कहा श्रीलंका, बांग्लादेश एंड नेपाल, ये एक्सपोर्ट मार्केट है इसका। बाकी अगर मैं नीचे जाता हूँ, ये देखो रिटेल से कौन सा आता है, सेवेंटी परसेंट आता है। एंड यहाँ पे देख सकते हो एग्रेसिवली ग्रोइंग डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क, तो यस सच में एग्रेसिवली है, फिफ्टीन ट्वेंटी, फिफ्टीन एटी था, एटीन, एटीन ट्वेंटी थ्री हो चुका है, तो यस एग्रेसिवली तो है ही। क्लाइंट भी देख सकते हो सेवन एटी कुछ था, वो बढ़ करके सिक्स सेवेंटी थ्री हो चुका है, तो यहाँ पे भी ग्रोथ तो है ही। बाकी यहाँ पे अप्रोच देख सकते हो, यहाँ पे dealing with premium, dealing in premium products, providing strong technical support, after sale service to OEM. तो यस सर्विस देने से अच्छी बात होती है, वो भी कनेक्टेड रहते हैं। एंड प्रोडक्शन कैपेसिटीज आप यहाँ पे देख सकते हो, ये चीज़ मैंने वहाँ भी बताया था, सिर्फ शायद यहाँ पे फोर्टी फाइव था तो फोर्टी एट हुआ, थोड़ा इंक्रीज हुआ है। एंड यहाँ पे आठ हज़ार, तो यस यहाँ पे मैक्सिमम कैपेसिटी दो सौ पच्चीस करोड़ एंड बहुत चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई है, ठीक है। बाकी आगे बढ़ते हैं, ये देख सकते हो ये जो है आ, सिरका स्टूडियो है, ठीक है, Sirca studio for a class apart consumer experience, मतलब ये सही बात है यार, अगर यहाँ पे आप जाओगे तो सही में आपको जो कंज्यूमर एक्सपीरियंस है, जो एम्बियंस है, वो काफ़ी अच्छा लग रहा है मुझे तो। एंड बाकी यहाँ पे जो है बहुत डिस्प्लेज लगे हुए हैं, जैसे ये देख सकते हो यहाँ पे कुछ इस तरह से लाइटिंग्स की हुई हैं। बाकी यहाँ पे देख सकते हो बहुत सारे जो है वॉल पेंट्स या वुड कोटिंग्स लगाए हुए हैं। और ये जो है ये मैं कह रहा था शॉप बोर्ड से, जैसे ये हो गया, ठीक है, जैसे बग्गा राम एंड सन्स, ठीक है, फिर ये सिरका यहाँ पे लाइट जल रहा है, शॉप बोर्ड है। तो ये जो चीज़ है ये वाला जो है आप कह सकते हो, जैसे ये देखो ये इटालियन ऑटोग्राफी है, टैगलाइन है। बाकी यहाँ पे जो नाम लिख दिया गया है, तो इससे क्या होता है, जिनका दुकान है वो भी खुश यार, चलो नाम लिख दिया हमारा इतना बड़े बोर्ड पे, बहुत अच्छी बात है। और सिरका ने भी अपना काम तो कर ही लिया भैया कि अलग अलग जगह बोर्ड आ गया। तो इससे क्या होता है, इससे जो है ना विजिबिलिटी आती है, यहाँ पे देख सकते हो एनहेंस्ड विजिबिलिटी। अगर आप दुकान पे निकल रहे हो, मतलब कोई भी जगह पे आप निकल रहे हो ऐसे वॉक पे और आप सोच रहे हो यार कि घर अब कलर करा ही लेते हैं, आपके सामने आता है सिरका, ठीक है। आप सोचते हो यार ये कौन सी कंपनी, चलो देख लेते हैं। ये चीज़ है, अगर आपके सामने एशियन पेंट्स आएगा जो कि आपको <laughs> ऑब्वियसली यहाँ पे दो तीन जगह दिख भी रहा होगा, जैसे मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँ तो ये देखो दो जगह एशियन पेंट्स यहाँ पे, एक जगह यहाँ पे छोटा सा अगर आप क्वालिटी अच्छा करोगे तो दिख जाएगा। ये देखो नेरोलैक का नेरो लैक यहाँ पे दिख रहा है, एशियन पेंट्स के डब्बे यहाँ पे पड़े हुए हैं। तो ये चीज़ है कि आ, मतलब प्रेजेंस कितना ज़्यादा है वो ऑब्वियसली ये करता है, थोड़ा सा इफेक्ट करता है, और वही प्रेजेंस बढ़ाने के लिए सिरका भी कोशिश कर रही है जो कि अच्छी बात है। बाकी अगर और मैं नीचे आता हूँ तो और भी बहुत चीज़ें आपको दिखेगी। बाकी आ, मैं एंड करता हूँ क्योंकि यहाँ पे आ, मतलब ये तो फिर रिजल्ट्स आ गए जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे, तो इसको मैं बंद करता हूँ। एंड अब गाइज वापस आ जाता है कहाँ पे, वापस आते हैं हम फंडामेंटल्स में। तो सबसे पहले क्वार्टर्स के बारे में बात करेंगे। एंड एक और चीज़ गाइज, स्क्रीनर में अगर आप पीयर्स पे आओगे तो यहाँ पे जो है गाइज पता नहीं क्यों बट यहाँ पे कभी-कभी कंपैरिजन बहुत ही गलत होता है। यार आप क्या कंपेयर कर रहे हो, सेक्टर क्या है ट्रेडिंग, इंडस्ट्री क्या है ट्रेडिंग, ओके ठीक है। आज अच्छा आप एक चीज़ बताओ, अदानी एंटरप्राइज और उसके बाद ये मतलब कौन सी कंपनीज है और ये क्या ये काम करती है, मतलब जो भी है यार अदानी एंटरप्राइज, देन उसके बाद ये, देन उसके बाद इन सब कंपनीज में आप देखो और Sirca Paints को देखो, अलग कंपनी है, सब अलग अलग चीज़ें करती है। अगर आप यहाँ पे ट्रेडिंग एंड इंडस्ट्री जो है, ट्रेडिंग तो बिल्कुल नहीं है, तो वही चीज़ है यार, सबको मिला जुला करके इन्होंने सामने रख दिया है। तो कभी-कभी जो है कंपैरिजन वो बहुत गलत होता है, ठीक है। और कंपैरिजन पीयर देखना भी नहीं चाहिए वैसे तो, क्योंकि जब आप कंपनी को स्टडी करते हो आपको खुद पता चल जाता है उसके कंपटीटर कौन-कौन है, और थोड़े एक्सपीरियंस से वो खुद से ही आ जाएगा। मान लो अगर मैं आपको इंडिगो पेंट्स बताता हूँ, आपके सामने क्या आएगा, आपके दिमाग में एशियन पेंट्स आएगा, जैसे मैंने सिरका बताया, Sirca Paints, आपके दिमाग में एशियन पेंट्स आया होगा, बर्जर पेंट्स आया होगा। तो वही चीज़ है, जैसे कोई भी कंपनी बताता हूँ तो उसका कंपटीटर हमें खुद ब खुद याद हो जाता है, तो वही चीज़ है। बाकी यहाँ पे आगे बढ़ते हैं एंड मैं थोड़ा बात करता हूँ इसके फंडामेंटल्स के बारे में। तो क्वार्टर्स में चलते हैं। तो क्वार्टर्स में आप देखो, सबसे पहली चीज़ जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ वो है मार्च क्वार्टर 22 और 23। अगर इसको कंपेयर करते हैं, क्योंकि मैंने आपको हमेशा बताया है वाई ओ वाई कंपेरिजन का वैल्यू बहुत ज़्यादा होता है, तो 54 से बढ़ करके 68 बहुत अच्छी बात है। ऑपरेशनल प्रॉफिट जो है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो है नाइन पॉइंट फोर वन से बढ़ करके थर्टीन पॉइंट वन टू बहुत इंक्रीज हुआ है, अच्छी बात है। मार्जिन भी 17% से बढ़ करके 19% हो चुका है, बहुत अच्छी बात है। यहाँ पे प्रॉफिट बिफोर टैक्स 9 करोड़ से बढ़ करके 13 करोड़ हो चुका है, बहुत अच्छी बात है। नेट प्रॉफिट यहाँ पे 6 करोड़ से बढ़ करके 10 करोड़ 9.5 करोड़ हो चुका है, बहुत अच्छी बात है। ईपीएस भी एक रुपये तेरह पैसे से बढ़ करके एक रुपये सत्तर पैसे के भी आगे जा चुका है, बहुत अच्छी बात है। तो ईयर ऑन ईयर कंपैरिजन में तो सभी चीज़ें बहुत अच्छी बात है, मतलब।
सब कुछ ईयर ऑन ईयर बेसिस पे राइज किया है, जो कि अच्छा लगा। एंड क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डिस्कस कर नहीं रहा क्योंकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर डिस्कस करने का कुछ फायदा होता नहीं है, क्योंकि कंपनी जो है एक तो इतनी छोटी है, बड़ी कंपनीज जो होती हैं, बड़ी कंपनीज क्वार्टरली अच्छे से ग्रोथ नहीं दिखा पाती है। एंड साइड में कुछ हवा चल रहा है इसीलिए साउंड इग्नोर करना। तो बड़ी कंपनीज जो होती है वो तीन महीने में खुद ग्रोथ नहीं दिखा पाती है, तो छोटी कंपनी है फिर भी इसने सेल्स ग्रोथ दिखाया है तो अच्छी बात है। बाकी मैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर इसी वजह से डिस्कस नहीं करता हूँ। आगे बढ़ते हैं तो क्वार्टर्स मुझे अच्छे लगे। profit and loss statement की बात करें तो यहाँ पे देखो सेल्स जो है वो लगातार इंक्रीजिंग है, कोई दिक्कत नहीं है। 22, 29, 65, 71, 83, 89, 116, 134, 141, 196, 268, दो हज़-, दो सौ, सॉरी, दो हज़ार ग्यारह से 2023, ठीक है। यहाँ पे कितने साल हो गए आप खुद देखो, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ग्यारह, ग्यारह बारह साल हो चुके हैं। और यहाँ पे कंपनी लगातार कंसिस्टेंट सेल्स ग्रोथ दिखा रही है, एक बार भी ऐसा नहीं हुआ कि सेल्स ग्रोथ गिर गया, तो ये बहुत अच्छी बात है। कंपनी लगातार सेल्स ग्रोथ, हाँ कम कभी कम कभी ज़्यादा परसेंटेज ग्रोथ का ये तो होता ही है, लेकिन लगातार इंक्रीजिंग है। एंड रिसेंटली भी इसने काफ़ी अच्छा ग्रोथ भी दिखाया है। बाकी ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो ये देख सकते हो 2 करोड़ पहले था, फिर 6 हुआ, 10, 20, 26, 32, फिर 31 हो गया। यहाँ पे 31 क्यों हुआ तो यहाँ पे मार्जिन गिर गया था, फिर 12 हो गया, क्यों 12 हुआ, मार्जिन गिर गया था, फिर 38, फिर 62, तो यहाँ पे मार्जिन इंक्रीज हो गया, तो ऑब्वियसली प्रॉफिट भी अच्छे हो गए। बाकी प्रॉफिट बिफोर टैक्स और नेट प्रॉफिट भी वैसा ही आप खुद देख लेना, लगातार जो है यहाँ पे, अ, 3 साल से तो लगातार इंक्रीजिंग ही है। एंड अगर मार्जिन की बात करें तो मार्जिन यहाँ पे 20-23% के आसपास का ही मार्जिन होता है। पहले ये ज़्यादा मार्जिन था, तो, अ, कंपनी जो होती है जब कंसिस्टेंट ग्रोथ दिखाती है तो मार्जिन कहीं ना कहीं थोड़ा इफेक्ट होता है, लेकिन फिर जैसे ही कंसिस्टेंट ग्रोथ के कुछ दिन हो जाते हैं फिर कंपनी जो है मार्जिन को वापस लाने की कोशिश करती है। और ईपीएस भी आप देख सकते हो वैसे ही लगातार ईपीएस में ग्रोथ है, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी यहाँ पे जो है मैं अब आगे बढ़ता हूँ। profit and loss statement मुझे बहुत अच्छा लगा। बैलेंस शीट, इसका बैलेंस शीट एकदम मतलब मैं कहूँगा फिनोमिनल बैलेंस शीट। और, अ, बोरिंग्स अभी भी बिल्कुल ज़ीरो है, जो कि मतलब अच्छी बात है। बीच में बोरिंग्स थे 10-12 करोड़ 15 करोड़ के बोरिंग्स थे और उन्होंने बहुत अच्छे से मेंटेन करके इसको ज़ीरो भी किया। एंड मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखो रिजर्व्स कितने हैं, 238 करोड़ के रिजर्व्स है। ओके, आप बोलो एक आप बोलोगे बोरिंग्स तो जीरो है, डेट टू इक्विटी जीरो हो गया, बहुत अच्छी बात है, कंपनी तो एकदम डेट फ्री है, कोई दिक्कत नहीं है कंपनी में, कंपनी डेट फ्री है और क्या ही चाहिए, कंपनी के पास एक रुपया का लोन नहीं है, ठीक है। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, कंपनी को अगर ग्रोथ करना है ना तो कंपनी को फंड्स लेने होंगे। कंपनी के पास अगर बहुत ज़्यादा फंड्स नहीं होंगे तो कंपनी ग्रो नहीं कर पाएगी। आप एक चीज़ सोचो, अगर कंपनी को कैपेक्स करना है, कंपनी कहाँ से कैपेक्स करेगी? कंपनी को मान लो 100 करोड़ के कैपेक्स चाहिए, कंपनी 100 करोड़ सी डब्ल्यू I P में डालेगी, तो जब भी 100 करोड़ सी डब्ल्यू I P में आएगा तो कहाँ से आएगा? तो या तो वो लोन से आएगा, या तो वो बोरोइंग से आएगा, चाहे वो शॉर्ट टर्म हो लॉन्ग टर्म हो, या तो वो रिजर्व से आएगा। अगर वो रिजर्व से आता है तो रिजर्व का पैसा घट जाएगा। अब रिजर्व का पैसा घटेगा तो काम चलेगा नहीं, क्योंकि यार रिजर्व्स में अगर पैसे ही नहीं होंगे तो फिर तो प्रॉब्लम है भैया।
तो यहाँ पे जो है कंपनी इसलिए लोन लेती है, ठीक है, कि लोन लेंगे कोई दिक्कत नहीं है। और ऑब्वियस सा बात है यार, अगर कंपनी 100 करोड़ का लोन भी लेती है और कंपनी के पास 200 करोड़ के रिजर्व्स है तो टेंशन वाली क्या बात है, आराम से कंपनी CWIP करेगी। जैसे ही कंपनी का एक और फैक्ट्री बनेगा, रेवेन्यू और इंक्रीज होगा और रिजर्व्स आ जाएंगे, तो कोई टेंशन नहीं है। इसीलिए मैं आपको बताता हूँ कि अगर यहाँ पे कंपनी के पास लोन जीरो है, इसका मतलब ये नहीं कि कंपनी लोन ना ले तो बहुत अच्छी बात है। कंपनी अगर बोरोइंग्स लेती है, कंपनी अगर लोन्स लेती है तो कोई दिक्कत नहीं है। एंड अगर मैं ये भी कहता हूँ यार कि कंपनी जो है बहुत अच्छे से मैनेज करती है लोन्स को, कैसे मैं आपको बताता हूँ। ये देखो 2011-12 में अगर देखोगे तो यहाँ पे जो डेट टू इक्विटी था, ये देखो 3 करोड़ रिजर्व्स में दो, दो करोड़ का डेट लिया हुआ है, 4 करोड़ रिजर्व्स में 9 करोड़ का डेट लिया हुआ है, 13 करोड़ रिजर्व्स में 12 करोड़ का डेट लिया हुआ है, 20 करोड़ रिजर्व्स में 11 करोड़ का डेट लिया हुआ है। फिर उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा मेंटेन हो गया। तो जब कंपनी ने इस सिचुएशन में संभाल लिया, 13 करोड़ का अगर रिजर्व्स है, 12 करोड़ का डेट है, तो कंपनी के पास अगर 230 करोड़ के रिजर्व्स है तो मेरे हिसाब से कंपनी 200 करोड़ का, अ, मेरे हिसाब से तो कंपनी, अ, 200, 220, 230 करोड़ तक तो संभाल ही लेगी कंपनी, मतलब कोई दिक्कत नहीं होने वाली कंपनी को, क्योंकि कंपनी को लोन जो है मैनेज करना आता है कुछ हद तक। और कंपनी जो है फंडामेंटली स्ट्रांग है कंपनी, और कोई भी दिक्कत नहीं है। अगर कंपनी कंसिस्टेंट प्रॉफिट और सेल्स ग्रोथ दिखा रही है तो ऑब्वियसली कंपनी जो है वो बिजनेस समझ चुकी है, कंपनी को बिजनेस करना आता है। एंड यहाँ पे जो है लोन्स कोई दिक्कत नहीं है। मैं कहूँगा अगर लोन्स आ जाता है ना तो आपको डरना नहीं चाहिए, आपको खुश होना चाहिए कि हो सकता है अगर लोन्स आया है तो अब कंपनी CWIP करेगी एंड CWIP करेगी तो और भी प्रॉफिट्स बढ़ेंगे। बाकी आप देख सकते हो बीच बीच में यहाँ पे CWIP increase हो रहा है अब धीरे धीरे। पहले सब जीरो था जो कि अभी 2-5 करोड़ पहुंच चुका है, अब धीरे धीरे ये इंक्रीज होगा, 5 से 10 होगा, फिर 20, 25, 50 इस तरह से बढ़ेगा, तो अच्छी बात होगी उसके लिए भी। आगे बढ़ते हैं एंड अब बात करते हैं इन्वेस्टर्स में shareholding pattern. तो यहाँ पे जो है shareholding pattern 67.55% ही मेंटेन्ड है, कोई दिक्कत नहीं है। shareholding pattern भी बहुत अच्छा है। और प्रमोटर के पास 67.5% है, मतलब 67-68% के आसपास है। और स्मॉल कैप के लिए मैं बोलता हूँ एनएफ है यार, क्योंकि यार हमें भी तो चाहिए यार स्मॉल कैप में भरोसा। आप प्रमोटर अगर 30-35% के शेयर होल्डिंग पे बैठा हो और हमें बोल रहा हो भाई आप बाई करो शेयर, तो यार हम कैसे, मतलब यार वही अपना शेयर जो है नहीं खरीद पा रहे हैं। मतलब ऑब्वियसली यार 30% से तो ज़्यादा ही होना चाहिए, तभी एक ट्रस्ट बनता है ना कि यार अगर मान लो इनके पास 67% है तो देख करके ऐसा लग रहा है कि प्रमोटर के ऊपर, मतलब प्रमोटर का अपने ऊपर ट्रस्ट है, इसलिए उन्होंने इतना शेयर लिया हुआ है। अगर ट्रस्ट ही नहीं होता तो वही 30-35 पे बैठे हुए होते। तो इसीलिए हाँ, प्रमोटर होल्डिंग होना ज़रूरी है। तो प्रमोटर होल्डिंग है जो कि बहुत अच्छी बात है। एफ I Is आप देख सकते हो 5% है और वो कंटिन्यू एफ I Is, कोई दिक्कत नहीं है। डी I Is पहले थे 4%, अब जो है वो जीरो हो चुके हैं। आप बोलोगे यार ये तो गलत बात है।
लेकिन मैं आपसे एक चीज़ कहता हूँ, यहाँ पे ये गलत बात नहीं है, बहुत छोटी कंपनीज में डी I Is नहीं आते हैं, एफ I Is नहीं आते हैं, मैंने आपको बताया हुआ है। एफ I Is तो यार फिर भी कहीं ना कहीं से घुस जाते हैं, डी I Is तो बिल्कुल नहीं आते हैं, उनको पता रहता है फिर भी नहीं आते हैं वो। और यहाँ पे जैसी कंपनी थोड़ी सी बड़ी होती है तो कंपनी, अ, डी I Is जो है वो पुश करके कंपनी को फिर से मिड कैप में ले जाती है और फिर मिड कैप से कंपनी धीरे धीरे आगे बढ़ने लगती है। तो इसीलिए या तो कंपनी को एकदम छोटा पकड़ो या तो कंपनी को मिड कैप में जाके पकड़ो, बीच में कंपनी पकड़ाते नहीं है एंड बीच में या तो ओवर वैल्यूड हो जाएगी, अगर मान लो आपको मिल भी जाता है तो या तो ओवर वैल्यूड मिलेगी या तो ओवर वैल्यूड मिलेगी या तो अच्छे नहीं होंगे स्टॉक्स का डी I S ने लिया होगा और अच्छे नहीं होंगे स्टॉक्स तो वो होल्ड करके बैठे हुए हैं या फिर छोड़ देंगे बाद में जा करके। तो वही चीज़ है, या तो एकदम इनिशियल पकड़ो, तो यहाँ पे जो है अभी डी I S नहीं है और डी I S जैसे ही एंटर करेंगे तो और भी बढ़ेगा। बाकी आप डी I S के चक्कर में मत रहो यार, वो एंटर करेंगे तो स्टॉक प्राइस भागेगा, लेकिन फंडामेंटल ज़रूरी है, वो तो कोई एंटर करेगा तो कोई एग्जिट करेगा, तो स्टॉक प्राइस या तो एक दिन ऊपर जाना है या तो नीचे जाना है, लेकिन एक्चुअल जो, अ, गेम होता है वो फंडामेंटल्स का गेम होता है। बाकी पब्लिक आप यहाँ पे देख सकते हो, पब्लिक भी थोड़ी बहुत है। तो shareholding pattern एकदम ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है shareholding pattern में। बाकी मैंने, मैंने आपको बता ही दिया कि, अ, फाइनेंशियल ईयर 22 एंड पीपीटी अगर आपको रीड करना है बिल्कुल रीड कर सकते हो, आपको और भी पता चलेगा इसके बिजनेस के बारे में। बाकी यहाँ पे गाइस बहुत टाइम हो चुका है, अब एक बार मैं टाइम भी देख लेता हूँ। ओके, 26 मिनट हो चुके हैं एंड अब गाइस, अ, मैं जो है टेक्निकल्स पे आता हूँ। अब मैं आपको टेक्निकल में सीधी सीधी बात बताता हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखो 200 डेज ई एम ए जो है नीचे ब्रेक किया है, ठीक है। यहाँ पे 200 डेज का ई एम ए जो है वो ब्रेक डाउन किया है। तो यहाँ पे ये जो है वैसे तो नेगेटिव साइन होता है कि 200 डेज का ई एम ए का ब्रेक डाउन नेगेटिव साइन है, लेकिन मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, यहाँ पे जो है जहाँ पे ये अभी है वो एक बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, ठीक है। आप यहाँ पे देखोगे तो पहले रेजिस्टेंस था, फिर सपोर्ट बना, एंड यहाँ पे अगर ऑब्जर्व करोगे तो एक चीज़ आप देखो, या तो वो इसी जोन में आकर के रुकता है, ठीक है, या तो वो इसके पहले ही यहीं पे सपोर्ट ले लेता है, ठीक है, या तो वो अगर ब्रेक करता है तो फिर इस लाइन तक आता है, ठीक है। मतलब ऐसा नहीं है बीच में रुकता है, देखो यहाँ पे ब्रेक किया तो इस लाइन को भी ब्रेक करके यहाँ तक आया, फिर इसने, अ, टच करके, अ, ये चला गया, फिर इसने भी टच करके, अ, ये चला गया, फिर ये भी टच करके चला गया। तो वही चीज़ है, ये अगर ब्रेक होता है, ठीक है, आप अभी बैठो आराम से, अगर ये घुसा है इस जोन में तो ये मेरे हिसाब से ये ब्रेक करेगा और इस लेवल तक आएगा। अगर नहीं भी आता है, अगर इस लेवल से भी ये ऊपर जाता है तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ये जो है आप अगर देखोगे रेंज में चल रहा है, रेंज के बाहर गया ऊपर चला गया बहुत ज़्यादा, रेंज के अंदर आया फिर वही रेंज के अंदर घूमने लगा, तो ये एक रेंज है। तो जो भी जब भी रेंज होता है तो रेंज के हमें सपोर्ट पे खरीदना चाहिए। एंड, uh, मतलब ये जो एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, मैं यही कहने की मैं सोच रहा हूँ, चाह रहा हूँ ऑब्वियसली, ये जो एक स्ट्रॉन्ग लेवल है। एंड बाकी मैंने और भी कुछ ब्लैक लाइंस बनाए हुए हैं वो देख सकते हो। और ऊपर वाला जो है वो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस तो मैं नहीं कहूँगा, क्योंकि अच्छे कंपनीज में रेजिस्टेंस स्ट्रॉन्ग नहीं होता है, क्योंकि देखो ये एक बार तो ब्रेक हो ही चुका है और फिर से ब्रेक हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन सपोर्ट का ब्रेक होना बहुत मुश्किल है।
और आप एक और काम कर सकते हो, मैं आपको ये भी बोलूँगा कि मान लो ये नीचे आया, ठीक है, आपने यहाँ बाई करा कुछ, फिर नीचे आया, फिर आपने और बाई करा, मतलब स्टैगर्ड बाइंग करा। आप एक काम और कर सकते हो, अगर आप थोड़ा कम रिस्क लेना है, आप बोलो यार मैं इतना रिस्क नहीं ले सकता, तो 200 डे ये मान लो नीचे आया, सपोर्ट पे आया, अब बस ऑब्जर्व करो, जब भी ये 200 डेज को फिर से ऊपर से ब्रेक करेगा इस तरह से 200 डेज के ऊपर क्लोजिंग दे देगा, तब आप बाई कर लेना। लेकिन यार मैं आपको बोलूँगा कि अगर आपको इतना ही डर है तो फिर इस कंपनी में आने का मतलब नहीं बनता है, इस कंपनी में तो एवरेज डाउन ही करना होगा, ठीक है। एवरेज अप आप करना है तो कर सकते हो, बाकी एवरेज डाउन करके जो है असली मज़ा आता है, क्योंकि कंपनीज जो है वो बहुत गिरती है एंड एक बार में भागती है। तो जो भी है आप, कोई रिकमेंडेशन नहीं है, ठीक है, किसी भी तरह का कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है, जो आपको करना है आप वो कर सकते हो। अगर आप चाहो तो 50 डेज के क्रॉस होने के बाद बाई करो, अगर आप चाहो तो बाई ही मत करो, अगर आप चाहो तो ये रेजिस्टेंस ब्रेक हो जाए, यहाँ से सपोर्ट ले ले फिर मैं बाई करूँगा, जो आपको करना है आप वो कर सकते हो। लेकिन मेरे हिसाब से यार सपोर्ट पे ही बाइंग करना सही होता है, और स्टैगर्ड बाइंग करो स्मॉल कैप्स में। और एक और चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट, कोई रिकमेंडेशन नहीं है बाई करने का, ठीक है, मैं आपको बार बार बता रहा हूँ एक ही चीज़, रिकमेंडेशन बिल्कुल नहीं है बाई करने का, कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है। लेकिन एक चीज़ जो मैं आपको बताऊंगा वो ये कि अगर आपको बाई करना है, ठीक है, अगर आपको बाई करना है, मेरे तरफ से कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है, बार बार बोल रहा हूँ, बाई करना है तो आप छोटी क्वांटिटी बाई कर सकते हो, ठीक है, दो परसेंट तीन परसेंट अपने टोटल पोर्टफोलियो का दो तीन परसेंट रख सकते हो, वो भी मैक्सिमम, उससे कम रख सकते हो चाहो तो, लेकिन ज़्यादा कम रखने से भी फ़ायदा नहीं होता। तो दो तीन percent is a normal range, तो इस रेंज में आप रखो तो अच्छा है, नहीं तो यार आप दस परसेंट रखोगे, कल के दिन ये अगर सोलह सौ करोड़ का मार्केट शेयर अगर गिर करके पाँच सौ पे आ जाता है तो आपका पैसा भी आधा से भी कम हो जाएगा, तो फिर आपको और डर लगेगा। तो एंड करते हैं वीडियो को। वीडियो अच्छा लगा आपको पता ही है क्या करना है, लाइक से सब्सक्राइब। और आज के दिन इसी तरह के और भी अमेजिंग वीडियोस आएंगी, इसीलिए गाइज बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे सेट कर देना। मैं आपसे मिलता हूँ उसके अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।